आपने इंडस्ट्री लीडिंग कंपनी बनाई है, आपका थॉट प्रोसेस क्या था, आपको कहाँ पे पहुंचना था, किस चीज़ के लिए आप निकले थे?
बारह रुपया टिकट लेके आया था Surat से और आज बारह पंद्रह हजार करोड़ का काम कर रहा हूँ। अभी मेरे को चालीस साल और काम करने का है, सौ साल जीने का है और चार सौ का साल का काम करके ये चालीस साल में मरने का है।
आप इतनी पॉजिटिविटी कहाँ से लाते हैं? आपका रोल मॉडल, प्रेरणा स्रोत क्या है?
नरेंद्र भाई जो आज काम कर रहे हैं और उसका जो मकसद है, विश्वास भी है, श्रद्धा भी है और विजन दे दिया है, इसमें कोई शंका नहीं है। अपने आप विकसित भारत दिखलाएगा तो हर साल पंद्रह हजार करोड़ का पानी ये धरती में मैंने डोनेट किया है। मेरे को जो बिना एप्लीकेशन उसने पद्मश्री का सोचा, अपने अपने हैसियत से, अपने अपने लेवल पे, अपने अपने काम पे, अपना अपना निर्णय पे कुदरत हमको मदद करती है। लेकिन कुदरत इसको ही मदद करता है जिसका साफ इंटेंशन है, क्लियर विजन है और अपने लिए नहीं दूसरे के लिए वो जी रहे हैं, कर रहे हैं। अभी नहीं, नहीं अभी नहीं, अभी होगा ही होगा, कभी नहीं होगा ऐसा तो है ही नहीं। अभी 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 होगा नहीं होगा। हम वो ट्रेन में बैठे या ना बैठे, वो तो चलने वाली है।
वो तो आगे जाएगी,
नरेंद्र भाई को वहां तक पहुंचाया कि मंदिर इधर तक बनेगा, उसने बोला था उसके हाथ से ही बनवाया। ये नेचर की, ये पॉजिटिविटी की ये शक्ति है।
मेरी मदर ने कुछ 10-15 मिनट बाद आपका एक वीडियो मुझे भेजा, मैंने चालू किया, मैं उतर ही नहीं पाया गाड़ी से। Welcome to another episode of WisdomCast. Today we have with us a living legend, Mr. Savjibhai Dholakia. I will correct myself, Padma Shri Savjibhai Dholakia. जी हाँ, आप सबने कहानियां सुनी होगी एक बिजनेसमैन की, एक डायमंड किंग की, जिन्होंने Surat में अपने एम्प्लॉयज़ को गाड़ियां, घर और गहने गिफ्ट में दिए, और एक दो लोगों को नहीं, चार पाँच हज़ार लोगों को। जी हाँ, आज हम उन्हीं से बात करेंगे। Savjibhai Dholakia is the founder and chairman of Hari Krishna Exports, one of the largest diamond export houses, not just in India but across the world. आज हम उनसे बात करेंगे उनकी जर्नी के बारे में, कैसे उन्होंने स्टार्ट किया बारह रुपयों से और एक ऐसा एम्पायर बना दिया जिसका सालाना टर्नओवर बारह हजार करोड़ से भी ज्यादा है। And his achievements go far beyond business. Government of India honoured him with Padma Shri in 2022 for his social work. तो आज हम उनसे बात करेंगे और सीखेंगे कि एक लीडर कैसे सोचता है। So put on your headphones and enjoy the episode. काका जी, थैंक यू सो मच हमारे podcast में आने के लिए, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरे लिए पर्सनली ये एक बहुत बड़ी बात है, मैं आपके साथ बैठा हूँ। It's almost like dream come true. बचपन में आपकी बातें सुनते हुए हम बड़े हुए हैं, हमारे लिए आप रोल मॉडल है और आपके साथ बैठ के मैं बात कर रहा हूँ, वो मेरे लिए पर्सनली बहुत बड़ा अचीवमेंट है। Uh, अंकल, अगर कोई भी इंडस्ट्री की बात करें तो कोई भी इंडस्ट्री में कंपनीज होती है जो टॉप पे, टॉप पे होती है, मतलब टॉप थ्री या फाइव कंपनीज होती है। वो कंपनी में काम करना भी किसी के लिए बहुत बड़ी बात होती है। अगर हमारा कोई भाई या किसी का बेटा बड़ी कंपनी में बात कर, काम कर रहा है तो वो लोग बात करते हैं कि मेरा बेटा इंडस्ट्री की सबसे बड़ी कंपनी में काम कर रहा है, तो वो एक, वो that itself is a very big thing. आपने इंडस्ट्री लीडिंग कंपनी बनाई है,
डायमंड इंडस्ट्री में आपने एक टॉप की कंपनी बनाई है तो वो तो बहुत बड़ी सिद्धि हो गई। तो जब आपने शुरू किया था तब आपने सोचा था कि आप यहाँ तक पहुँचेंगे, आपका थॉट प्रोसेस क्या था, आपको कहाँ पे पहुँचना था, किस चीज़ के लिए आप निकले थे, थोड़ा हमें आपकी जर्नी के बारे में डिटेल में बताइए।
मैं जब भी छोटा था, जब भी निकला था, घर से निकला था, तभी मेरी मदर का एक ही सपना था। मेरे को तो ना तो Surat में रहने का था, ना तो डायमंड में आने का था, ना तो business करने का था, मेरे को तो गांव में रहने का था। लेकिन मदर की इच्छा थी, फादर की इच्छा थी कि सिटी में जाओ और पढ़ने जाओ या तो इंडस्ट्री में business करने जाओ। मैं बार बार आता था, जाता था, आता था, जाता था, लेकिन मदर ऐसा ही इमोशनल, मदर से सबको प्रेम होता है, तो मेरी कोई भी मदर को मदर से ज़्यादा प्रेम था, इसलिए मदर के पास रहने का था। लेकिन मदर, अ, बोलती थी कि बच्चे, लोगों के बच्चे कितने ग्रो कर रहे हैं, कितने बड़े हैं, तू कुछ काम कर। मदर की जो चाहत थी, भावना थी, या तो इमोशनल ब्लैकमेलिंग की वजह से मैं, अ, ने तय किया कि अभी मैं थोड़ा मदर को पैसा कमा के दे दूँ, क्योंकि मदर का एक ही सपना था, तू बड़ा आदमी बन, तू नामा किंग बन और तू अच्छा आदमी बन। बड़ा और अच्छा और नाम तीनों मैच करना बहुत टफ था, लेकिन एक मदर ने ये सपना दे, दे के भेजा था बारह साल की उम्र में।
12 साल की उम्र में।
हाँ, पंद्रह साल की उम्र तक मैं तो रोता रहा और वापस गांव जाता रहा, आता रहा, जाता। अठारह साल तक मैंने मन मनाया कि अभी तो मदर को पैसा कमा के दे दूँ तो मेरे को गांव में रहने देंगी। तो मैंने एक लाख रुपये का सपना देखा था। एक लाख कमाने के लिए क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए, करते करते सबकी राय लेते गए, सलाह लेते गए, सोचते गए कि मेरे को लाख लाख कमाने का है, बड़ा आदमी बनने का है, अ, नामा किंग बनने का है। ऐसा सपना मदर ने दिया था। तो ये सपने के साथ मैं दौड़ता, अच्छा आदमी कैसे बनूं, बड़ा आदमी कैसे बनूं और नाम कैसे हुए, पता नहीं चला। लेकिन ये सोच दिमाग में घर कर गई थी। बाद में लाख रुपया तो कमा लिया, लेकिन ये बात तो लाख की सपना भूल गया। और अच्छा आदमी, बड़ा आदमी, अच्छा आदमी, बड़ा आदमी, पैसे वाला, बड़ा आदमी, सच्चा आदमी, ये सपना दिमाग में घूमता रहता था कि मैं सबसे बेस्ट काम करूँ, सबसे बेस्ट अच्छा बनूँ बेटा। इसमें से मेरे को ये पांच थॉट्स आ गया। क्या कौन सा पांच थॉट आ गया? आई एम द बेस्ट वाला, I am the best, I can do it, God is always with us, मतलब कि हमारे साथ है, और आई एम द विनर, हम विन होने वाले हैं, today is my new day. ये पांच सूत्र मेरे दिमाग में जब से आया तब से मैंने ठान लिया कि I am the best, I can do it, मैं कर सकता हूँ, मैं करूँगा, मैं करके रहूँगा। बड़ा आदमी, अच्छा आदमी, बड़ा आदमी, ये सोच लेके चलता था। इसलिए मैं काफ़ी लोगों को बोलता हूँ और ये मेरा प्रैक्टिकली अनुभव है, अच्छा बनने की कोशिश करो, बाय प्रोडक्ट सब कुछ आपको अच्छा मिल जाएगा।
ये मेरा तो पूरा जीवन का एक्सपीरियंस है। मैंने पैसा कमाते समय भी ख्याल रखा कि पैसा तो मैं कमा रहा हूँ, लेकिन अच्छा आदमी तो कहलाऊँगा ना, इसलिए अच्छा बनने की कोशिश मैंने की है और पैसा बाय प्रोडक्ट मिलता गया। और अच्छा बनने के लिए मैंने तालाब का काम किया, सरोवर का काम किया और मेरे को बिना एप्लीकेशन पद्मश्री मिल गया, तो नाम भी मिल गया। तभी मैंने मदर को बोला मैं बहुत खुश भी हूँ, हैप्पी भी हूँ। और मदर का जो सपना था अच्छा आदमी बनना, बड़ा आदमी बनना, वो तो दोनों में बन गया था। लेकिन नाम जब भी पद्मश्री दिया भारत सरकार ने, मदर का मेरा तीसरा, तीसरा सपना खत्म हो गया, तो नाम भी बन गया। और ये मदर आज जिंदा है, तो वो भी मेरे पे बहुत प्राउड की मोमेंट है। मदर फादर ने जो सपना मेरे को बारह साल की उम्र में दिया था, वो सपना मैंने मेरी इकसठ साल तक मैं पूरा कर सका और आज तो मैं बहुत खुश हूँ और हैप्पी हूँ। ये छोटी-छोटी बात है, ये सिंपल बात है, लेकिन मेरे लिए पूरा साम्राज्य खड़ा करने में ये मदर का सपना ही है और मैं इधर तक पहुँच गया।
ऑफ कोर्स आपकी मदर ने कुछ तो आप में देखा होगा, उन्होंने आपके लिए सपना देखा बचपन में।
हर कोई मदर अपने बेटे के लिए यही सपना देखती है, बेटा नहीं मदर का सपना देखते। जब भी मदर का सपना था वो मेरा सपना बन गया। और कोई भी बेटा ऐसा थाम लेता है, कर लेता है, तो मैं तो चार सोपड़ी पढ़ा लिखा था, मैं तो ना इतना स्मार्ट था, ना बोलने का इतना स्मार्ट था, ये कुछ मेरे में नहीं था। एक, अ, आम बच्चे की तरह से भी मैं लोअर था, लेकिन ना बोलने की बहुत आदत थी, शर्माओ था, मेरा ऐसा दिखाव भी अच्छा नहीं था, लेकिन अच्छा करने की जब भी भावना थी और अच्छा बनने की भावना थी तो मेरे को इधर तक पहुंचा दिया। ये फैक है, इसलिए मैं जिसको बोलता हूँ लोग प्रेरणा लेते हैं, लोग इसमें से विश्वास बढ़ाते हैं और नक्की करते हैं और खुद का जब भी डेवलप होता है तभी ये मेरे लिए और इसके लिए ये बहुत बड़ी मोमेंट है। लेकिन ये फेक है, मैं इसलिए इस विश्वास के साथ, श्रद्धा के साथ, भरोसा के साथ बोलता हूँ, जो आदमी अच्छा बनने की कोशिश करे बाकी का सब कुछ उसको मिल जाएगा। एक अच्छा बेटा कैसे बनूं, एक अच्छा नागरिक कैसे बनूं, एक अच्छा बिजनेसमैन कैसे बनूं, एक अच्छा दोस्त कैसे बनूं, एक अच्छा ब्रदर कैसे बनूं, एक अच्छा पिता कैसे बनूं, एक अच्छा मानव कैसे बनूं, तो ऑटोमेटिकली सब कुछ आ जाएगा। ये मैंने फील किया है और नेचर की सब शक्ति, कुदरत की सब शक्ति अपने को मदद करती है।
आपके लिए काम करती है। वाह। <clears throat> मुझे भी बड़े बुजुर्ग ब-, बताते हैं कि जब आप भगवान के सामने हो और अगर आप कुछ मांग रहे हो तो सिर्फ पैसे मत मांगना, सिर्फ सिद्धि कामयाबी मत मांगना, आप ये मांगो कि आप एक अच्छे व्यक्ति बन पाओ। तो मतलब ये बहुत ही बड़ी बात है कि आपके लिए आज भी अच्छा आदमी बनना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पहले भी था, और शायद इसलिए आप इतने बड़े बने हैं। एक चीज़ ये मैंने सुनी है कि no exceptional success would come with ordinary efforts. कोई भी असाधारण सफलता साधारण मेहनत से नहीं मिलती।
आपने आपकी जो स्टोरी बताई, आपकी जर्नी बताई, आपने बहुत ही क्विकली बता दिया, मतलब आप बहुत उसको ईजी, अ, साउंड कर रहे हैं, लेकिन मुझे पता है बहुत सारी चुनौतियाँ आई होंगी इतनी सफलता के लिए। तो आप कुछ अगर हमको किससे बता सके कैसी चुनौतियाँ आपको मिली शुरुआत में जब आपका business ग्रो कर रहा था, जब आप लीडिंग एंटरप्राइज है, और आप वो चुनौतियों का सामना कैसे करते हैं?
चुनौतियाँ तो हर दिन आएगी, हर घड़ी आएगी, हर मोमेंट पे आएगी, हर स्टेप पे आएगी। चुनौतियाँ आती है वही आपको दिखाती है, वो भी एंगल हमको चेंज करनी, ये मेरा अनुभव है। ऐसा नहीं है कि मैंने पहले से ऐसा सोचा था। जब भी जब भी चुनौतियाँ आती थी तभी मैं भी हताश होता था। ऐसा नहीं निराश नहीं हुआ, हताश नहीं हुआ, लेकिन मेरा ये गोल नहीं था हताश होना, मेरा ये सपना नहीं था, अ, अटकना। तो मैंने जो थाम लिया था, इसलिए हताशा निराशा ने मेरे को बहुत परेशान नहीं किया। लेकिन मैं ये समझता था हताशा जब भी आती थी तो मैं मजबूत होके बाहर निकलता था, क्योंकि भगवान पे मेरे को भरोसा ज़्यादा था और आज भी है कि भगवान मेरा, भगवान ने मेरे को मजबूत बनाने का है, इसलिए चुनौतियाँ दे रहे हैं, चुनौतियाँ इसलिए दे रहे हैं। तो जब भी जब भी चुनौतियाँ आई तो मैंने मजबूताई से बाहर निकला। और चुनौतियाँ भी अपने को चेक करेगी। एक हम एक, एक एम्प्लॉय रखते हैं तो एम्प्लॉय को भी हम चेक करते हैं, मजदूर रखते हैं तो उसको भी चेक करते हैं, पैसा किसी को लोन पे देते हैं उसको भी हम चेक करते हैं। तो भगवान तो अपने को सत्ता, संपत्ति, सफलता देगा तो चेक तो करेगा कि ये मिस उपयोग तो नहीं करेगा ना। तो चुनौती तो आती रहेगी, लेकिन चुनौती आवे तभी खुश होने का, ये मेरा अनुभव है। चुनौती टेम्पररी है, चुनौती में स्वीकार लेंगे और चुनौती में हार जाएंगे तो भगवान भी आपको आगे नहीं ले जा सकता। जब भी जब भी चुनौती आती है तो मजबूत होने का, मानसिक मजबूताई पकड़ने का कि चुनौती आई है, मेरा विकास होने वाला है। मैंने तो यही सोच के जब भी जब भी प्रॉब्लम आया तभी मैंने यही सोचा आज अपना विकास होने वाला है। विरोध आता है तभी भी मैं मजबूत होता हूँ। विरोध एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी निर्णय पे ही आता है, सबके दिमाग की बात नहीं है। तो विरोध आया मतलब सही रास्ता है, सोचने का, थिंकिंग करने का, सुधार करने का, लेकिन विरोध के साथ एग्री होके अपना रास्ता बदल नहीं देने का। हमारा रास्ता अलग हो सकता है, विरोध हो सकता है, लेकिन हमारा लक्ष्य को हम नहीं छोड़ने का, रास्ता दूसरा ढूंढने का, लक्ष्य हासिल हो जाएगा। ये भी मैंने अनुभव किया है। काफ़ी चुनौतियाँ आई है, आज भी चुनौतियाँ इतनी आती है और वो चुनौतियों को मैं इसलिए बहुत परवाह नहीं करता। मैंने काफ़ी बार अपने लेक्चर में बोला है, अभी तक तो मेरे पास कुछ नहीं था, फिर भी मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। बारह रुपया टिकट लेके आया था Surat से और आज बारह पंद्रह हज़ार करोड़ का काम कर रहा हूँ। मतलब इकसठ साल हो गया है। आज तो मेरे पास पैसा भी है और आज मेरे पास परिवार भी है, आज मेरे पास समाज भी है और सरकार भी है। अभी तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तो अभी मैं इकसठ साल हुआ, अभी मेरे को चालीस साल और काम करने का है, सौ साल जीने का है। सौ साल जीने का है और चार सौ का साल का काम करके ये चालीस साल में मरने का है। तो चार सौ साल का काम करने का है चालीस साल में, मेरा यही सपना है। तो कुदरत हमारे साथ रहेगी तो ही होगा ना। कुदरत की जिम्मेदारी है मेरे को वहाँ पहुँचाने के, मेरे लिए मेरे को नहीं काम करने, मेरा काम है राष्ट्र के लिए, समाज के लिए, नेचर के लिए और धरती के लिए। यही मेरा सपना है। तो मेरा सपना ऐसा है कि समाज को, कुदरत को और भगवान को मेरे को success करना ही पड़ेगा, तो ही मैं चार सौ साल का काम कर पाऊँगा। और मैंने तो उसके ऊपर छोड़ दिया है, इसलिए नेचर के भी सपोर्ट करती है। अब दूसरे के लिए अच्छा सोचते हैं तो दूसरा अपने लिए अच्छा सोचेगा। हम कुदरत के लिए, नेचर के लिए, राष्ट्र के लिए काम कर रहे हैं, राष्ट्र अपने लिए काम करेगा। ये नेचर का नियम है। तो ये लॉजिक मैंने बहुत परफेक्ट समझ लिया है और वही success होने की या तो success की वजह है। ऐसा मैंने काफ़ी बार अनुभव भी किया है। प्रॉब्लम आया तभी भी, ये सब पॉइंट आया तभी भी, मुसीबत आया तभी भी, और अपने जीवन में तो यही मैंने सोचा है, यही मेरे जीवन में बना है। मेरा कहने का तात्पर्य भी वही है, आपके ऊपर ये सब पॉइंट आएगा जब भी आप success होना शुरू करेंगे। लेकिन हमारा रास्ता बदलने का नहीं है, हमारी सोच बदलने का नहीं है। I can do it, हम success हो, I am the winner, हम विन होने वाले हैं। God is always with me, I am the best और I can do it. Forgetting कल की बात, today is my new day. ये मेरा पांच सूत्र हर कोई आदमी को, दुनिया का हर कोई लोगों को ये काम लगता है, और ये अप्लाई करे तो सब लोग सफल हो सकते हैं। नो डाउट देरी से होए लेकिन सफल तो हो गई, इसमें कोई डाउट नहीं।
अंकल, आप इतनी पॉजिटिव बात, मतलब मैंने पिछले कुछ सालों में शायद इतनी पॉजिटिव बात नहीं सुनी। जब आप छोटे थे आप अपने मन से विनर पहले से बन गए थे। आपने जो पांच सूत्र बताइए, बताए थे, अभी आप बोल रहे हैं कि जो भी चुनौती आती है मैं समझता हूँ मेरे लिए ग्रो होने का टाइम आ गया। और आज यहाँ तक पहुँच, पहुँचने के बाद आप सोचते हैं कि मुझे चालीस साल में चार सौ साल का काम करना है। मतलब हम सबके लिए तो आप रोल मॉडल है, लेकिन आप इतनी पॉजिटिविटी कहाँ से लाते हैं? आपका रोल मॉडल, प्रेरणा स्रोत क्या है?
नहीं, मेरा वैसे तो रोल मॉडल बदलता गया स्टेप बाय स्टेप। मैं पहला मेरा दो चाचा था रोल मॉडल, चाचा उसको मैंने फॉलो किया, दोनों का रास्ता अलग-अलग, मकसद एक था, दोनों सो में मैं सीखा और यहाँ तक पहुँचा। अभी तो मेरे को तो शक्ति लगती है नरेंद्र भाई जो आज काम कर रहे हैं और उसका जो मकसद है और उसको जो शक्ति मिल रही है तो हम भी पा सकते हैं। आज उसकी जो हाइट बढ़ गई है, हमारे भारतवासियों के लिए समझना भी मुश्किल है, वहाँ स्थिति उसने पा ली है।
ऐसा मत समझना कि मैं उसका भगत हूँ कि मेरे को उससे कुछ पाने का है, लेकिन ये नेचर की शक्ति, ये कुदरत की शक्ति, जब भी राष्ट्र का अच्छा करने का है, समाज का अच्छा करने का है, कुछ ऐसा करके मरने का है, तभी शक्ति काम लगती है। अपने अपने हैसियत से, अपने अपने लेवल पे, अपने अपने काम पे, अपना अपना निर्णय पे कुदरत हमको मदद करती है। लेकिन कुदरत मदद करती है वो हमने एक्सपीरियंस किया है और फील किया है। समय समय पे उसने मदद मेरे को अभी तक किया है। मैं भी काफ़ी बार हताश हुआ क्योंकि नरेंद्र भाई को प्रॉब्लम आता है उसके लेवल के, तो हमारे को भी इतना लेवल पे प्रॉब्लम आता ही है। हमारे से डाउन है उसको भी, इसके लिए हमारा एम्प्लॉय को भी इतना प्रॉब्लम आता है जो हमको से बड़ा वो मानते हैं। लेकिन प्रॉब्लम के बिना कोई दुनिया में है ही नहीं। लेकिन ये, ये भी हो सकता है, ये प्रेरणा तो मेरे को आज तो फिर इसमें से मिलती है कि हम एक ही सोच से राष्ट्र का कैसे भला हो, समाज का कैसे भला हो, नेचर का कैसे। वसुधैव कुटुंब की हम बात तो सुनते थे, लेकिन हमारा स्टेप कभी वसुधैव कुटुंब तरफ नहीं गया।
राइट, जो भी दिख रहा है,
अभी दिखता है राम राज्य की बात कर रहे हैं, लेकिन हमारा स्टेप कभी नहीं गया। अभी राम राज्य दिखता है। ये सब एक एक पॉइंट नरेंद्र भाई मेरे को क्यों सपोर्ट कर रहा है? उसके पास कुछ शक्ति है, बिना देखे जान जाती है, बिना बताए समझ जाती है और एडवांस में सोच आ जाती है। ना कोई कनेक्टिविटी है मेरे को जो बिना एप्लीकेशन उसने पद्मश्री का सोचा, इसका मतलब कि ये गहराई काम की जान गई है, बिना देखे। अभी तक तो उसने नहीं देखा है, खाली उसने सुना है, फोटो देखा है, खाली सुना है मेरे को, देखा कुछ नहीं है। लेकिन जो उसको करना चाहिए उसने कर लिया था। ये सोच आती है। ये कौन देता है? कुदरत। हम सब एक ही, एक ही कुएं के पानी पीते हैं और एक ही माँ के बच्चे हैं। नॉट डिफरेंस,
भारत माँ के बच्चे हैं और भारत का पानी पी रहे हैं।
कोई डिफरेंस नहीं है। सोच हमारे से हमारा विकास होता है, हमारे से हमारा ग्रो होता है और हम सोच की वजह से पहुंचते हैं। उसकी जो सोच है, मैं मानता हूँ और आने वाले बीस साल में पूरी दुनिया ये वीडियो देखेगी और तभी बोलेंगी, तभी उसको मानने में आएगा कि हमको क्या खजाना मिला है, क्या आइडिया मिला है, क्या सोच मिला है। ये हमको रोल मॉडल रेडी है, ये करके दिया है। हम स्वामी विवेकानंद की बात सुनते हैं, लेकिन हमने तो देखा नहीं है। जब तक देखा नहीं हमको भरोसा नहीं आएगा। गांधी जी की बात सुनते हैं, हमने तो देखा नहीं है। जिसने देखा तभी उसका लेवल समझने का नहीं था। आज तो मीडिया की वजह से पूरी दुनिया की समझ पूरी दुनिया को है।
हाँ हाँ, यस, बढ़ गई है, राइट।
आज वैसे सरदार वल्लभ भाई को तभी नहीं जानते थे, लेकिन आज तो जान गए ना पूरी टेक्नोलॉजी की वजह से पूरी दुनिया। आज तो ये जो बात छोटी-छोटी मीटिंग लेते थे, वहाँ से लेके आज वाइब्रेंट गुजरात की टॉप या तो अमेरिका में टॉप मीटिंग ले रहे हैं, सब रिकॉर्डिंग है। तो कैसे बड़े हुए, कौन सी सोच से बड़े हुए, ये यंगस्टर के लिए तो बहुत बड़ा लाइव एग्जाम्पल है। काम करना चालू कर दे, ये इससे बड़ा एग्जाम्पल कभी नहीं। हमने इतिहास सुना है, पढ़ा है, ये तो इतिहास देख रहे हैं। तो हम जो अभी प्रेरणा नहीं लेंगे और अभी नहीं जागेंगे, अभी नहीं समझेंगे, तो हमारा कभी विकास होने वाला नहीं है। देश का विकास हो जाएगा, समाज का विकास हो जाएगा, हम वहाँ ही रहेंगे। हमारी सोच बदलने की है, हमारे पास लाइव मॉडल है। मैं आज बात कर रहा हूँ तो मेरे पास क्या था, ये लाइव मॉडल है। आपको कुछ करने का है तो कर भला, होगा भला। ये बात सुनी थी लेकिन करना चालू कर तो सही, अपने आप को मिल जाएगा। ये, ये सबके लिए प्रेरणा की बात है। सब में कहीं ना कहीं खूबी है, कहीं ना कहीं। मनसुख भाई मांडविया देखो, एग्जाम्पल है। कहाँ गांव में उसको लोगों ने मत नहीं दिया था, चूंटनी हार गए थे, लेकिन उसकी सोच नहीं बदली, सपना नहीं बदला, इंटेंशन नहीं बदला, इरादा नहीं बदला। राष्ट्र की सेवा करने के लोग या परवाह करे ना पर, आज कहाँ पहुंचे हैं। ये ही सोच रखनी पड़ेगी। तो कोई भी आदमी विकास कर सकता है, कोई भी किसी को भी कुदरत मदद कर सकता है, लेकिन कुदरत इसको ही मदद करता है जिसका साफ इंटेंशन है, क्लियर विजन है, और अपने लिए नहीं दूसरे के लिए वो जी रहे हैं, कर रहे हैं। ये कुदरत की नीड है। ऐसा सोच चालू हम करें तो हमारे जीवन में भी विकास होना चालू हो जाएगा। खुद अनुभव करके देखो, खुद एग्जाम्पल एक साल का जीवन जी के देखो, अपने आप विकास हो जाएगा। ये सत्यनारायण गोयनका जी बताते हैं, मैं बोलता हूँ ऐसे मत मानो, आप एक बार हमारी शिविर करके देखो, अपना अनुभव करके देखो, बाद में आपको स्वीकार करना। तो ये बात अनुभव की है, श्रद्धा की है, विश्वास की है और सोच की है।
मैं अक्सर सोचता हूँ कि जब हम बिलियनर्स को मोस्टली टीवी में देखते हैं, राइट, बहुत कम सौभाग्य मिलता है कि बिलियनर्स के साथ बैठ के उनकी बातें सुने, उनकी, उनके जो थॉट्स होते हैं उनको समझे। एक चीज़ मुझे आज समझ में आई अंकल यहाँ पे बैठ के कि एक चीज़ होती है, अ, जो आदमी को नॉर्मल से बिलियनर या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीली सक्सेसफुल बनाती है, that is clarity of thought. ये बात में मुझे एक चीज़ समझ में आ रही है कि आपको बहुत क्लैरिटी ऑफ थॉट है कि आपको क्या करना है, चुनौतियों का सामना कैसे करना है, प्रेरणा कहाँ से लेनी है, एग्जीक्यूट कैसे करना है, नेचर मुझे सपोर्ट करेगा, मुझे मेरा काम करना है। That is brilliant.
Yes exactly, आपने, आपने बहुत अच्छी तरह से मेरी बात को समझ लिया है। जो लोग समझेगा अपना बहुत क्लियर है, ये इसके लिए ही जीने का है, ये ही करने का है और ये मकसद है। सामने वाले को अपने इंटेंशन क्लियर हृदय के साथ जो भी काम करो, और दिल से, हृदय के साथ, विश्वास के साथ, भावना के साथ, ईगो के साथ नहीं, श्रद्धा के साथ करो, रिक्वेस्ट करनी पड़े तो रिक्वेस्ट करके समझाओ, ईगो के साथ नहीं, उसमें भी भगवान है और अपने भी काम हो ही जाएगा। ऐसा मैं सरोवर का काम करता हूँ तो काफ़ी बार वहाँ तो अनपढ़ लोग हैं और लेवल भी नहीं है बात करने का, फिर भी मैं वहाँ आम आदमी के साथ बैठता हूँ, बात करता हूँ, समझाता हूँ, बोलता हूँ, और वो भी विरोध करते हैं, दिखते हैं, फिर भी मैं मतलब मेरा तो यही मकसद है और मैं कर, करने का है। आप स्वीकारो या नहीं स्वीकारो, हृदय परिवर्तन होता है, बहुत इजीली आदमी चेंज होके काम करने देते हैं। ये जो मैं काम कर रहा हूँ वो भी ऐसा ही है। मैं इसलिए मेरा काम मेरे को मोटिवेशन करता है। इतना बड़ा काम हो रहा है, आने वाली 400 साल तक दुनिया याद करेगी कि क्या काम बंदे ने किया है, क्यों किया, क्या सोच थी।
अंकल थोड़ा थोड़ा डिटेल में बताइए, वो जो रिक्लेमेशन प्रोजेक्ट है उसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताइए।
जैसी पेट्रोल की जो कीमत है, इससे ज़्यादा पानी की कीमत होगी, और आज भी है। आज अपने गांव में जाओगे, मैंने जो पानी का काम किया है, अपने गांव में आप जाएंगे, 40 रुपये लीटर हमारा मालधारी गाय का दूध बेचता है। कितना? 40 रुपये लीटर गाय का दूध आज बिकता है। और हमारी गुजरात सरकार फार्मर को 47 रुपये लीटर खर्चा आता है और पानी पहुंचाता है। आज भी किसी को पता नहीं है, इतनी गहरी बात। 47, नॉट जॉक नहीं है, ये डेटा है ग-, गुजरात सरकार के पास। उसको नर्मदा से पानी निकाला, डैम में से पानी पंपिंग किया, नहर बनाया, इसके पीछे फोर्स लगी है, इसके लिए बिजली लगी है, इसमें जो पैसा इन्वेस्ट हुआ है वहाँ कच्छ भुज में, अमरेली जिला में, जामनगर जिला में के राजकोट डैम में पानी डालने का पर लीटर 47 रुपया खर्चा आता है। ये कोई जानता नहीं है। और ये पानी की कीमत क्या है देख लो। आज टुडे की बात करो, 40 रुपये गाय का दूध चला, हमको महंगा लगता है। गाय कैसे बचावे, फार्मर को कैसे बचावे, फार्मिंग कैसे करे, पानी खर्चा इतना होता है। तो आने वाले समय में तो जी पानी की दिक्कत बहुत आने, 400 रुपया नहीं 470 रुपया लीटर का होगा तो भी अतिशयोक्ति मत समझना। तभी मैंने पानी क्या, क्या लेवल से पानी धरती में डाला है और टंकी में डाला है और पानी भरा है। हमारा 800 हज़ार फुट पे पानी था, आज 35 फुट पे पानी है। ये पूरा एरिया में,
ओ, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है।
ये पानी 5 साल से मैं ज़मीन को दे रहा हूँ। फार्मर यूज़ करे, यूज़ हो गया, बाष्पीभवन हो गया, फार्मिंग में यूज़ गया, ये तो अलग, ज़मीन में इतना पानी डाला है। तो ये पानी का काम हम कर रहे हैं। आज जो मैंने काम अभी तक किया 5 साल में, ऐसा काम तो हम हर साल में एक बार करेंगे। इतना इंफ्रास्ट्रक्चर और इतनी हमारे पास ग्रिप और इतनी पकड़ आ गई है काम पे। 6 साल में जो काम हुआ हर साल इतना करेंगे।
तो अभी तक मैंने जो पानी धरती को दिया, पानी बचाया, गुजरात सरकार का खर्चा होता है वो कैलकुलेशन करूँ तो हर साल पंद्रह हज़ार करोड़ का पानी ये धरती में मैंने डोनेट किया है। ये हमारी टीम ने काम किया है। तो मैं जो मेरा स-, मकसद क्लियर है, गोल क्लियर है, फ़ायदा क्लियर है, तो मेरे को नेचर, समाज, राष्ट्र, सरकार, सत्ता, संपत्ति सब सपोर्ट करेगी। मैं तो एक जरिया हूँ, मैं तो एक बेज हूँ, मेरे से काम हुआ है। देखिए ये सब सपोर्ट मिलेगा और मिलता है। ये काम मैंने पानी के लिए किया है और अभी भी पानी काम चालू है। अब कोई भी देखने जाएंगे तो दिमाग में बैठेगा नहीं, इतना बढ़िया काम हो रहा है,
ये अंकल ट्रूली वो 400 साल वाली सोच है कि मुझे 40 साल में 400 साल, अगर आप ऐसे काम करेंगे तो ये 400 नहीं शायद 1000 साल का आप भला करके जाएंगे।
हो जाएगा। एग्री एग्री। ये तो एक बे एक चालीस साल, अभी तो उनचालीस साल ही बचा है, इकसठ साल हो गया, लेकिन मैं प्रास मिलाने के लिए चार सौ साल का काम चालीस साल में करने का है, यही बोलता हूँ। लेकिन ये तो हज़ारों साल तक दुनिया याद करेगी, दुनिया याद करे कि न करे, लेकिन मेरे अंदर में जो फीलिंग हो रही है, जो मेरे को हैप्पीनेस मिल रही है, मैं जो आज ये काम की वजह से लाखों प्रॉब्लम के बीच में भी खुश और हैप्पी हूँ, इसकी वजह भी ये है कि I can do it. मैंने जो काम भगवान ने मेरे से कराया है, ना तो मेरे को हताश होने दे दे, ना तो मेरे को हारने देंगे। ये भूपेंद्र भाई ने मेरे को भी बताया, उसको भी पता है काशी दीपक आती, लेकिन उसने यही एक वचन दिया है, तुझे थकने नहीं देंगे, इतना हम मदद करेंगे, तू थकेगा नहीं।
बेशक, और आप थकेंगे नहीं, ये तो सबको पता है।
और ये सब थॉट्स ही मेरे लिए काफ़ी है कि भाई शक्ति, कोई शक्ति ये भी ऐसी हमारे साथ है, जब भी जब भी मुसीबत, जब भी जब भी दिक्कत, जब भी जब भी हम हार जाते हैं तो पीछे बैठ जाती है और तरत अपने को वो एनवायरनमेंट से बाहर निकाल देती है। मैं भी हताश होता हूँ, लेकिन एक मिनट से ज़्यादा कभी हताश रहा नहीं हूँ। काफ़ी बार हताश हो जाता हूँ क्योंकि अनएक्सपेक्टेड प्रॉब्लम आ जाए, अनएक्सपेक्टेड घटना घट जाए तो एक मिनट दो मिनट होता है, लेकिन फिर से निकल जाते हैं। इसलिए मैं शेयर करता हूँ कि सबके जीवन में ऐसा ही बनने वाला है। ये कोई चमत्कार नहीं है, ये कुदरत का लो है। कर भला तो होगा भला, और कुदरत सपोर्ट करेगी जब भी हम कुदरत का काम करेंगे, समाज सपोर्ट करेगी हम समाज का काम, सरकार सपोर्ट करेगी हम सरकार का काम करें, और सत्ता भी सपोर्ट करेगी जो उसका लिए हम मदद का काम कर रहे हैं। तो यही हो रहा है, करते हैं, और वे भी, मैं भी खुश हूँ। हम लोग आज बैठे हैं तो समझते हैं कि इसमें से जो भी प्रेरणा लेंगे तो सबका विकास होगा और सबका साथ सबका विकास सार्थक होगा। और जैसे नरेंद्र भाई का ये अभी भी सूत्र है कि भारत का विकास ऐसे ही होगा। जरा यंगस्टर जब भी सोचेंगे विकसित भारत, ये जो इसकी सोच है कहाँ से आई? ये नई सोच आई, विकसित भारत। जैसे राम राज्य का स्थापना 22 तारीख की होगी और विकसित भारत का शुरुआत होगी, ये सोच लोगों की बदलेगी। हमारा एक धर्म होगा, हम सब एक होंगे, सबका गोल एक होगा, सबका लक्ष्य एक होगा, विकसित भारत। राष्ट्र का कैसे भला होवे, समाज का कैसे भला होवे, तो वैसे ही भारत को बदलने में बहुत समय नहीं लगेगा। मैं तो बहुत अच्छी तरह से मेरे दिमाग में वो बैठ गया है और श्रद्धा के साथ, विश्वास के साथ मैं तो यही फीलिंग में जीता हूँ, जिंदा हूँ और जी, जीवन को आगे ब-, बढ़ाता हूँ कि ये राम राज्य तो होने वाला है, विकसित भारत होने, दुनिया माने या नहीं माने उसकी शुरुआत हो गई है और मैंने तो बंद आँख से देख लिया है, होने वाला है।
नहीं, मैं आपको भारत की विकास यात्रा के बारे में वैसे भी पूछने वाला था। आप, आप कुछ, अ, अ, दायकों से business कर रहे हैं, शायद 40 साल हो गए, राइट? तो आपने भारत को बदलते हुए देखा है, मतलब जब आपने स्टार्ट किया था तब भारत कुछ अलग ही था, बहुत सारी चुनौतियाँ थी, अभी बहुत सारी चीज़ें ईजी हो गई है। अगर मैं कुछ डेटा पॉइंट्स की बात करूँ तो पूरी दुनिया के आधे डिजिटल ट्रांजैक्शंस भारत में हो रहे हैं। जो फिनटेक स्पेस में जो भारत में हो रहा है वो शायद कहीं पे भी नहीं हो रहा है। आप तो, आपने तो दुनिया देखी है, मैं भी थोड़ा बहुत घूमता हूँ, मैं बाहर देखता हूँ, बाहर लोगों को काम नहीं करना है, लोगों को आराम करना है, क्योंकि सोशल सिक्योरिटी बहुत है। यहाँ पे लोगों को भूख है आगे बढ़ने की, और वो हिसाब से नेचर सपोर्ट भी कर रहा है। तो आपकी विकसित भारत के पर सोच क्या है कि भारत, भारत की विकास यात्रा शुरू हो चुकी है, हम पहुँच गए, कहाँ पे जाना है, और युवाओं को भारत को एज लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी क्यों देखना चाहिए? लोगों को कनाडा जाना है, यूके जाना है, लेकिन बहुत सारे ऐसे युवा वर्ग है जिनको पता है कि जो यहाँ पे है वो कहीं पे नहीं है। तो आपका उनके लिए क्या मैसेज रहेगा?
बहुत अच्छी बात छेड़ी, अच्छी बात मैंने जो सोची थी, समझी थी, मैं आपको बता दूँ, अपना यंगस्टर आज भारत का जितना भी यंगस्टर है वो नरेंद्र भाई को मानता है, दुनिया को किसी का नहीं मानता है। और हाईएस्ट विश्व में यंगस्टर भारत में है और भारत की तासीर है, हाईएस्ट मेहनत भारत का लोग कर रहे हैं। और आज एजुकेशन भी भारत में इनफ यंगस्टर को मिल गया है। जो आज आपकी उम्र के 25-30 साल के लड़के हैं, उसका गुरु कौन है? नरेंद्र भाई है। उसका गॉड कौन है? नरेंद्र भाई है। उसका लक्ष्य क्या है? विकसित भारत। और फॉलोअप कौन करने वाले हैं? यंगस्टर करने। यानी विश्वास भी है, श्रद्धा भी है और विजन दे दिया है। इसमें कोई शंका नहीं है। अभी तक हमारे पास विजन नहीं था, हमारे पास सोच नहीं थी, हमारे पास लीडर नहीं था, किसी ने हमको सपना दिखाया नहीं था। अभी वाइब्रेंट गुजरात में बताया नरेंद्र भाई ने अगला 40 साल का टारगेट भारत का, हम क्या इसमें हमारे लिए रोल कर सकते हैं, हमारी पोजीशन बना सकते हैं। बहुत बड़ा उसने जो बात बताया कि 40 साल में ये होने वाला है, मतलब होने वाला है। यंगस्टर सुन रहे हैं। आज हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, मेन पावर है, मनी पावर है और विजनरी हमारा लीडर भी है, એટલે पूरी लाइन क्लियर है। ये 20 साल में 200 साल का भारत का विकास होगा। कितना? 200 साल का, जरा भी अतिशयोक्ति नहीं है। और ये मैं मानता नहीं, पूरी दुनिया मानने लगी है, क्योंकि भारत की ताकत सबने देख ली, एक लीडर के आधार पे है। और ये नरेंद्र भाई का सपना है और ये उसका विजन है। यंगस्टर उसको फॉलो करता है, એટલે इसके जो फौज है वो विकास करेगी, इसमें कोई शंका नहीं है।
मतलब भारत आज ऐसे, ऐसे स्टेज पे है कि अगर अभी नहीं तो कभी नहीं,
और नहीं अभी नहीं, नहीं अभी नहीं, अभी होगा ही होगा, कभी नहीं होगा ऐसा तो है ही नहीं। अभी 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 होगा नहीं होगा। हम वो ट्रेन में बैठे या ना बैठे, वो तो चलने वाली है।
वो तो आगे जाएगी।
एक दो पैसेंजर निकल गए, 10 निकल गए, 20 निकल गए, ट्रेन जाने वाली, विकास जाने वाला, यंगस्टर फॉलो करने वाला है, ये 5 बदल गया, डजंट मैटर।
आपको ये ट्रेन में बैठना है तो बैठो, नहीं तो यूके कनाडा जाना है तो वहाँ पे जाना।
बुलेट ट्रेन है, 2.5 घंटे में बम्बई पहुँचने वाली है, लोकल में पहुँचने का तो 5 घंटा लगेगा, शायद लोकल बंद भी हो जाएगी, आप पहुँचे भी नहीं, लेकिन बुलेट ट्रेन पहुंचेगी। यही सोच है और यही विजन है और वो होने वाला है, इसमें कोई नई बात नहीं है। अभी हमारा 500 साल के बाद rammandir बनाने, अभी तक तो किसी ने सोचा ही नहीं था, बनने की बात तो बाहर। नरेंद्र भाई ने 35 साल पहले बोला था कि rammandir इधर ही बनेगा, 35 साल पहले बोला था, तभी नरेंद्र भाई कुछ नहीं था। बहुत बड़ी बात है ये, ये इतिहास बोलता है और उसका रिकॉर्डिंग भी है कि मंदिर इधर ही बनेगा और आज इधर ही बना। 35 साल पहले बोला था इसलिए बना। तो भगवान ने ये एक शुभ विचार के लिए, एक पॉजिटिव थॉट के लिए नरेंद्र भाई को वहाँ तक पहुँचाया कि मंदिर इधर तक बनेगा। उसने बोला था, उसके हाथ से ही बनवाया। ये नेचर की, ये पॉजिटिविटी की ये शक्ति है। तो 35 साल में पूरी सोच बदल दी, पूरी परिस्थिति बदल दी और वहाँ से वहाँ ले गए। ये नेचर करता है, ये शक्ति कोई जानता नहीं है। ये शक्ति मेरे को तो दिखती है कि वो जो बोलेगा वो बहुत जल्द होगा, ये उसके पास शक्ति नेचर की है।
अ, अंकल, गिविंग का बहुत ही इंपॉर्टेंस है आपके कल्चर में, हरे कृष्णा के कल्चर में गिविंग का बहुत ही इंपॉर्टेंस है। हम, हम सब ने सुना है कि आपने अपने एम्प्लॉयज़ को गाड़ियाँ दी हैं, घर दिए हैं, गहने दिए हैं, उनके माँ बाप को आपने यात्रा पे भेजे हैं। ये कल्चर डेवलप करने की सोच कहाँ से आई, या क्या ये कॉन्शियस एफर्ट था कि अपने आप डेवलप होता गया?
ये अपना एक ही एक स्कीम समझो, एक motivational प्रोग्राम समझो, एक सोशल समझो, एक, अ, जवाबदारी समझो, एक, एक धर्म समझो, इससे बड़ा कोई नहीं हो सकता है। अपने यहाँ काम करते हैं वो हैप्पी होना चाहिए, उसका परिवार हैप्पी होना चाहिए। ये काम अपने यहाँ करता है, ये हैप्पी होगा तो ही हम हैप्पी रहेंगे, और हम दोनों जब भी होंगे तो ही विकास होंगे। और दूसरा छोड़ दो, हम दुनिया की सेवा करें या ना करें, हमारे पास सेवा करने के लिए भगवान ने हमको इतना लोग दिया, इतना परिवार दिया, इतना फैमिली दिया, उसका ही काम करें ना, जितना हो सके, जब तक हो सके वो लेवल पे करे। तो आदमी कैसे खुश होगा, गाड़ी ऐसे खुश होगा। दूसरा सपना घर का होता है, तो हम लोग ये ट्राई करते हैं कि वो हैप्पीनेस कैसे बढ़े। बाद में उसके माँ बाप की यात्रा करे, माँ बाप के प्रति उसका प्रेम बढ़ेगा, माँ बाप के प्रति लागनी बढ़ेगी। ये भी एक धर्म का काम है, ये भी एक मंदिर जाओ या नहीं जाओ, दूसरे के घर में हैप्पीनेस बांटो, दोनों बाप दिकरो एक होवे, दोनों परिवार हैप्पी से खावे, बहू बहू साथ में खाना खाए, सासू बहू साथ में खाना खाए, अच्छी तरह से जीवन जीवे, तो पैसा सुख नहीं देता, समझ ही सुख देता है। तो अपने जीवन में वो लोगों ने काफ़ी प्रेरणा लिया हुआ है, सबका घर में कोई ना कोई हैप्पीनेस बढ़ी है, पैसा भी बढ़ा है, हैप्पीनेस भी बढ़ी है, सुख भी बढ़ा है, शांति भी बढ़ी है। ये एक सोशल business समझो ने, एक स-, एक धर्म समझो, एक जवाबदारी समझो, what ever I don't know, आप जो भी समझ सके, इससे बढ़िया कोई काम हो ही नहीं सकता। तो जितना हो सके इतना सिस्टम से करो। ये जो जैसा पानी का काम करो, लोग मेरे को तारीफ करे या नहीं करे, लेकिन कुदरत का काम करो। ये मैं हैप्पीनेस के लिए काम करता हूँ, ये समझे या नहीं समझे, लेकिन इसके घर में हैप्पीनेस की बीज हमने रोपा है, वो हिसाब से हम फैक्ट्री का काम करते हैं, सोशल business करते हैं। सोशल बहुत ज़्यादा करने जाओ या नहीं जाओ, business में ही सोशल करो, वही हमारी फिलोसॉफी है, वही मान्यता है, और इससे हमको बहुत खुशी मिलती है, हैप्पीनेस मिलती है।
मुझे आपकी एक बात बहुत अच्छी लगती है, आपने एक बार बोला था कि हम diamonds नहीं बनाते, हम हमारे एम्प्लॉयज़ को diamonds बनाते हैं और वो फिर हमारे लिए diamonds बनाते हैं।
नहीं, ले, मेरा यही बात था, डायमंड बाई प्रोडक्ट बनता है, पहले आदमी बनाओ, अच्छा आदमी बन गया डायमंड बनेगा, भारत अच्छा बनेगा, परिवार अच्छा बनेगा, ब्रदर अच्छा बन जाएगा, पिता अच्छा बन जाएगा, पति अच्छा बन जाएगा। आदमी अच्छा बनाओ, वो सब रोल में अच्छा हो जाएगा, अपने आप विकसित भारत दिखलाएगा, कहलाएगा और दिखेगा। यही तो नरेंद्र भाई का सूत्र है, यही ये हमारा सपना है। तो हम डायमंड नहीं बनाते, आदमी बनाते हैं। आदमी मतलब एक लीडर बनाते हैं, एक, अ, नागरिक बनाते हैं, एक वफादारी पूर्वक घर का मोभी बनाते हैं, वफादारी पूर्वक भाई बनाते हैं। सब रोल में वो अच्छा बन गया। डायमंड तो बाई प्रोडक्ट है, पैसा भी बाई प्रोडक्ट है। तो ये फैक्ट्री डायमंड बनाने की नहीं, आदमी बनाने की। इसलिए मैं ये शॉर्टकट में ये मेरा थॉट्स बन गया है, ये बोलता हूँ।
अंकल, सफलता के इंग्रेडिएंट्स, अगर कोई business चालू कर रहा है, मेरे जैसा business एस्पिरेंट्स है कोई, उनको business स्टार्ट करना है, तो आपसे क्या वो तीन चीज़ें वो सीखेंगे जो सफलता के, success के कोर इंग्रेडिएंट्स है कि ये तीन चीज़ें तो चाहिए ही?
बढ़िया बढ़िया, ये पांच मैं बोलूँगा, तीन नहीं है, पांच चीज़ है।
पहले तो अपना एक ही सोच के साथ काम चालू करो, एक ही सोच के साथ जिंद जीवन जियो कि हमारा नुकसान शरीर का होना नहीं चाहिए। अपने शरीर को फिट रखो, सोच को भी फिट रखो, हमारा शरीर अच्छा होना चाहिए, खाना पीना ये ध्यान रखो। एक ही सूत्र पहला दूं, शरीर अच्छा होना चाहिए। दूसरा, परिवार अच्छा होना चाहिए। परिवार के लिए कोई भी स्टेप ऐसा मत लो कि पैसा आवे और परिवार दूर हो जाए। दूसरा, तीसरा स्टेप है हमारा राष्ट्र, इसको नु-, नुकसान होवे वो स्टेप कभी नहीं लेने का। और चौथा है धरती खराब होवे ऐसा कोई business नहीं करने का। और पांचवा एनवायरनमेंट, हवामान बिगड़े ऐसा कोई धंधा का निर्णय नहीं लेने का। नेचर, कुदरत, समाज, राष्ट्र, शक्ति ऑटोमेटिकली आपको काम लगे। ये पांच थॉट मगज में रखने का। ये सोच के बाद किसी की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं है। पांच का नुकसान नहीं है, डिसीजन ले लो। पांच का नुकसान नहीं है, डिसीजन ले लो, अपने आप विकास हो जाएगा। अपने बच्चे को भी मैंने वही किया, पांच चीज़ का, शरीर का कभी नहीं नुकसान करने का, कुटुंब का लेकर समाज का, परिवार का नुकसान नहीं करने का, राष्ट्र का नुकसान नहीं करने का, धरती का नहीं करने का और हवा का नहीं करने का। दैट्स इट, अपने आप विकास हो जाएगा। ये सोच के साथ कोई भी धंधा चालू करेंगे, स्टेप आगे लेंगे, अपने आप रास्ता बनता जाएगा।
अंकल, एक और, अ, चीज़ आपके, आपके बारे में मैंने सुनी कि आप टेक्नोलॉजी और इनोवेशंस को काफ़ी महत्व देते हैं। अ, HK has one of the best infrastructures and technologies when it comes to diamond industry. तो, अ, आप रुचि रखते थे टेक्नोलॉजी में और ये सब इंफ्रास्ट्रक्चर आपने डेवलप किया कि ये भी अपने आप होता गया, अ, जैसे आप चलते रहे?
टेक्नोलॉजी या तो कोई भी नया थॉट है कि कोई भी नई सिस्टम आई कि नया कोई आइडिया आया, नई कोई टेक्नोलॉजी है, फर्स्ट अपने को उप-, अनुभव कर लेना, उपयोग कर लेना, क्योंकि समय के पीछे हम ना रह जाए। ये हमारी पहले से सोच थी कि कोई भी आइडिया है, कोई बोले कि मैं बीस साल, बीस, बीस फुट का जंप लगा सकता हूँ, तो अपने को ट्राई कर लेने का चाहिए। नहीं होगा, होगा, नहीं होगा, होगा, करूँ, नहीं करूँ, नहीं करूँ, करूँ, ऐसे ही ज़िंदगी चली जाएगी। अपना तो पहले से था, एक्सपीरियंस कर लो, जहाँ तक जान नहीं जाए तब तक का सब रिस्क ले लो, अनुभव कर लो, या तो सफल हो गए या तो निष्फल होंगे। सफल हुआ तो आगे जाएंगे, निष्फल हुआ तो एक्सपीरियंस बढ़ जाएगा और दूसरा आइडिया लेके आना। ले यही वजह से हमने टेक्नोलॉजी का भरपूर उपयोग किया और एडवांस उपयोग किया, काफ़ी खर्चा भी किया और हम फायदेमंद रहे और ग्रो होता गया।
अंकल, आप कंपटीशन को कैसे देखते हैं?
कंपटीशन को देखता ही नहीं हूँ, अपने को ही अपने से कंपटीशन है और आगे बेस्ट क्या करूँ, I am the best, I can do it, और अभी मैं क्या कर सकता हूँ। कंपटीशन तो रहेगी, हम गांव से गाड़ी लेके जाएंगे, पूरी विश्व का रन लगा के आएंगे तो आगे एक गाड़ी होगी, वो देखने की ज़रूरत नहीं है, कोई ना कोई होगा ही।
कोई ना कोई तो आगे रहेगा।
अपने को सेफली फास्ट अपना राउंड पूरा करने का है, दैट्स इट।
जो हो सके है वो करने का है।
थोड़ा आपकी फिलांथ्रोपी और सी एस आर इनिशिएटिव्स के बारे में बात, अ, बात करते हैं। हमने सरोवर के बारे में बात की, थोड़ा और डिटेल में डिस्कस करेंगे। अ, सो आप, आपके यहाँ पे सी एस आर इनिशिएटिव्स बहुत सारे होते हैं और ये पहले से हो रहे हैं, ऐसा नहीं कि सी एस आर कंप्लायंस बना आपके लिए उसके बाद आप कर रहे हो। आपके लिए पह-, पहले से समाज के लिए कुछ करना ऑलवेज इंपॉर्टेंट रहा है। तो अगर आप कुछ बता सके कि कौन सी कौन सी एक्टिविटीज़ आप कर रहे हैं और क्यों।
नहीं, सी एस आर का बहुत अच्छा दिखाया, business में आया तभी पता चला। हमारा बापा गांव में था, कुछ पैसा नहीं था, खेती बाड़ी करते थे, तभी भी एक सी एस आर लेके भगवान का भाग रखते थे और तब से लेके हम लोग भाग रखते हैं, इसीलिए सी एस आर करते हैं कि भाई पैसा तो गॉड का हमारे पास पड़ा है, तो वो पैसा कैसे मैक्सिमम मल्टीपर उपयोग हो सके, એટલે जात से हम काम करना चालू किया था। એટલે सी एस आर तो हमारा कई गुना सी एस आर से ज़्यादा हो रहा है। लेकिन सी एस आर नहीं है, ये, ये राष्ट्र की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सी एस आर तो एक नई लोग समझते हैं, उसके कायदे के अनुसार बनाया है, लेकिन मैं समझता हूँ सी एस आर जितना ज़्यादा यूज़ करेंगे इतना ज़्यादा मिलेगा। पैसा नहीं मिले तो खुशी मिलेगी, हैप्पीनेस मिलेगी, तंदुरुस्ती मिलेगी, ये सब चीज़ें मिलेगी जो पैसे से भी नहीं मिलती है। तो एक करके तो देखो, हमारा पैसा जि-, जितना भी पैसा आया है उसकी शुद्धिकरण दान करने से, दूसरे को दूसरा का भला करने में लगाते हैं, उसकी शुद्धिकरण हो जाती है। यह बहुत बड़ी फिलोसॉफी है। तो वो सोचा कि क्या काम करें, हम डायरेक्टली काम करें तो हम काफ़ी यूज़ करते हैं जो आउट ऑफ वे जाके। ये सी एस आर ही है ना जो पानी के लिए काम करते हैं। दुश्मन का भी भला होता है, कीड़ी जीव से लेके स्यूत सभी जीवों का इसमें कल्याण है, एनिमल सभी का कल्याण है, एनवायरनमेंट प्लांटेशन सभी का कल्याण। इससे बड़ा कोई काम नहीं। वो सोच लेके हम मैक्सिमम में मैक्सिमम पानी के लिए काम करेंगे और सी एस आर से तो कई गुना ज़्यादा करेंगे। और मैंने ये फील किया छः साल में जितना मैंने काम वहाँ पे किया, इससे हमारा ग्रो भी इधर मैं नहीं हाजिर था तो भी बढ़ा। इसका मतलब अब करो, कहाँ से भी आपका ग्रोथ हो जाएगा, कहाँ से फायदा। काफ़ी लोग हमारा काम देख के आज तो काफ़ी लोग हमको बोलता है कितना तेरे को चाहिए तू काम कर, એટલે पैसा इसमें कोई बड़ी बात है ही नहीं। काम करना चालू करो, बाकी का सब कुछ कुछ आप होता जाता है, इसे करते हैं।
नहीं, ये, ये बहुत ही बड़ी बात है। मतलब सी एस आर उन लोग के लिए जो कंप्लायंस के तौर पे करेंगे।
करेंगे उसको कंप्लाइंग की तरह मिलेगा। भगवान भी इतना ही देगा जो इसकी मजदूरी है। आउट ऑफ वे जाके कभी नहीं दे सकता हमको। हैप्पीनेस आउट ऑफ वे, खुशी, हैप्पीनेस, जो चीज़ हमको तंदुरुस्ती दी है और आज परिवार दिया है, हम आप बिलीव नहीं कर पाएंगे। कोई ऐसी भगवान ने कमी नहीं छोड़ी हमको देने के लिए। अभी तो हमारी ऊपर है कि हम कितना अच्छा काम करते हैं। भगवान ने तो अच्छा देने के लिए कोई कसाश नहीं छोड़ी। मेरा तो यही सपना है कि हमको देने के लिए भी कोई कसाश नहीं छोड़ने का है, काम करने के लिए भी कोई कसाश नहीं, अच्छा काम करने की भी कोई कसाश नहीं छोड़ती, मदद करने राष्ट्र को भी कोई मदद कसर नहीं छोड़ने की है। यही अपनी लाइफ है, यही अपना सपना है, यही हमारा गोल है और यही होने वाला है।
अंकल, आपकी फिलोसॉफीज काफ़ी पॉपुलर है, बहुत लोग सुनते हैं। मैं आपको एक मेरा पर्सनल एग्जाम्पल देता हूँ। कुछ एक साल पहले मैं थोड़ा डाउन था business में, आई वाज वेरी स्ट्रेस्ड, और वो टाइम पे मैं अकेला था, मेरा पूरा परिवार बाहर था, लंदन में था, क्योंकि मेरे बड़े भाई वहाँ पे रहते हैं। यूजुअली मैं ये अगर कोई business में कुछ प्रॉब्लम हो तो मैं बड़े भाई से डिस्कस करता हूँ या मदर से डिस्कस करता हूँ, लेकिन वो दोनों नहीं थे यहाँ पे, मैं अकेला था घर पे। उन्होंने मुझे फ़ोन किया, मैंने फटाक से फ़ोन पे बात करके रख दिया क्योंकि मुझे उनको टेंशन नहीं देनी थी। वो समझ गए कि कुछ तो गलत है, ये कभी इतना स्ट्रेस्ड साउंड नहीं करता। मेरी मदर ने कुछ दस पंद्रह मिनट बाद आपका एक वीडियो मुझे भेजा जिसमें आपने बोला था कि, मैं हिंदी में बोलूँगा कि हम कमज़ोर नहीं हैं, हम किसी से कम नहीं हैं, मैं बेस्ट हूँ, मुझे बेस्ट करना है और मैं जीतूंगा। और ये वीडियो सुन के कुछ एक घंटे का स्पीच था, मैंने, और आप मानेंगे नहीं, मैंने गाड़ी में बैठ के सुना था। मैं गाड़ी पार्क कर रहा था, मुझे मम्मी ने वीडियो भेजा, मैंने चालू किया, मैं उतर ही नहीं पाया गाड़ी से। तो मैंने गाड़ी में बैठे बैठे, गाड़ी चालू थी, मैंने पूरा सुन के उसके बाद मैं ऊपर गया। And that video really change my perspective. मैं इतना चार्ज अप हो गया वो वीडियो सुन के कि मु-, मुझे मेरी चुनौतियाँ बहुत छोटी लगने लगी। तो आप, आपको पता है आपकी फिलोसॉफीज लोगों की लाइफ चेंज कर सकती है।
ऐसा काफ़ी लोगों ने मेरे को एग्जाम्पल दिया है और ये फिलोसॉफी मेरे को भी एक हिम्मत देती है, मोटिवेट करती है और इतनी हैप्पीनेस मिलती है कि आपका शायद करोड़ों रुपया दे जाओ लेकिन ये खुशी फील नहीं होती, ये खुशी फील होती है। मैं जब भी किसी, किसी अनजान आदमी के मुंह से सुनता हूँ तो पैसा ऐसा लगता है कि क्या बात है, और बात तो सही है, ये मैंने एक्सपीरियंस किया है। अपने जीवन में आप भी एक्सपीरियंस करो, हताशा निराशा आपको कोई टच नहीं करेगी, आप भी हैप्पी होंगे। ये मेरी फिलोसॉफी बहुत दृढ़ पड़े मानना, इसलिए बार-बार बोलता हूँ, यानी इसलिए लोगों को ये पसंद है। ये मेरी पूंजी है, ये मेरी मुड़ी है और ये मेरी खुशी का कारण भी है।
अंकल, अभी थोड़ी हम, अ, लाइफस्टाइल के बारे में बात करेंगे। आप बुक्स बहुत पढ़ते हैं, मैं बाहर आके देखा, पहले तो लगा कि मैं कोई लाइब्रेरी में हूँ, फिर मुझे लगा मैं कोई स्पिरिचुअल जर्नी से निकल रहा हूँ, इतनी सारी किताबें हैं बाहर। आप कौन सी किताबें पढ़ते हैं, अगर आप कुछ सजेस्ट कर सके हम लोगों के लिए?
ये हमने तो बहुत कम किताबों पढ़ी है, लेकिन जितनी भी पढ़ी है उसमें से अमलीकरण ज़्यादा से ज़्यादा किया है। मेरा ये भी मानना है, ज़्यादा किताब नहीं पढ़ो तो चलेगा, लेकिन जो किताब पढ़ो अपने जीवन में पूरे पूरी उतार डालो, अपने आप रिजल्ट मिलना चालू हो जाएगा। अपेक्षित पत्र वो भी मैंने पढ़ा है, और ये यू कैन विन वो भी मैंने पढ़ा है, जिंदगी जितवानी जड़ी बूटी वो भी पढ़ा है, એટલે रोबिन शर्मानी
Monk Who Sold His Ferrari.
आ, वो, वो भी पढ़ी है, पाँच छः बुक पूरी पढ़ी है, और बाकी बुक काफ़ी मेरे को गिफ्ट आती है, तो मैं ऊपर ऊपर पढ़ लेता हूँ, देख लेता हूँ, सार तो समझ लेता हूँ, लेकिन सबके लिए रखता हूँ। ये मेरी ये सब आई हुई मेजर बुक गिफ्ट आती रहती है इसलिए। लेकिन, अ, जो पढ़ी है ना वो जीवन में उतारी है। मेरा कहने का मतलब काफ़ी बार होता है, काफ़ी बार बोला है, बुक पढ़ो और जो पढ़ो वो जीवन में उतारो, जितना भी समझो इम्प्लीमेंट जीवन में चालू करो। काफ़ी बार ऐसा होता है, मैं बाहर गांव गया, एक प्रोग्राम में गया, वहाँ मैंने अच्छा थोड़ सुन लिया, अच्छी थियरी सुन ली, और मैं फ़ोन करके अपनी टीम को बता देता हूँ अभी, अभी मैं घर पे नहीं आया, लेकिन इम्प्लीमेंट चालू हो गया। ये विकास की एक नीड भी है, ये विकास का एक जड़ भी है। तो हमारा पास जितनी भी टीम है फॉलोअर बहुत अच्छी तरह से कर लेती है। जो भी बोला इम्प्लीमेंट चालू, जो भी बोला इम्प्लीमेंट चालू। ये, ये, ये वैसे बुक पढ़ो तो इम-, इमीडिएटली जीवन में अनुकरण करना चालू करो, अपने आप फल मिलना चालू हो जाएगा, और मिलता है, मैंने अनुभव किया है।
अंकल आप तो बहुत घूमे होंगे, आपने पूरी दुनिया शायद देख ली होंगी। आपके फेवरेट डेस्टिनेशंस कौन से हैं जहाँ पे आप हॉलीडे पे जाना पसंद करते हैं?
अभी तक तो मैं बहुत दुनिया घूमा, पर अभी तक तो मेरे को हॉलीडे, अ, जाना है और मेरी परिवार मेरे को अप्रूवल आपे तो मैं वहाँ गांव में जाके, घर पे जाके, वहाँ तालाब का काम चलता है, वही मेरा हॉलीडे है, वही मेरा मंदिर है, वही मेरी पूजा है, वही मेरी एक्सरसाइज है, वही मेरा जिम है, वही मेरा लक्ष्य है। यही मेरे को पसंद है और कोई पसंद नहीं। इसका मतलब यही है कि भगवान ने मेरे को वो काम के लिए ही भेजा है, वहाँ ही खुशी मिलती है, हैप्पीनेस मिलती है। जो परिवार अप्रूवल जब भी देगा तभी मेरा डेस्टिनेशन परमानेंट वही होगा। और आज भी मैं पस-, परिवार के लिए दूसरा डेस्टिनेशन जाना पसंद करता हूँ, क्योंकि परिवार को पसंद है इसलिए, या तो बेटे को पसंद है इसलिए, या तो भाई को पसंद है इसलिए। मेरी पसंदगी तो ओनली फॉर गांव है और वहाँ ही मैं रहता हूँ, जितना ज़्यादा समय business से बाहर मिले।
मतलब business और परिवार ने आपको यहाँ पे रोक के रखा है, नहीं तो आप वहाँ पे अपना हेडक्वार्टर बना लेते हैं।
यस,
<laughs> अभी, अ, पद्मश्री के बारे में बात करते हैं। बहुत बड़ी सिद्धि होती है किसी की भी लाइफ में पद्मश्री मिलना, वो भी विदाउट एप्लीकेशन आपको मिला है, तो कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका?
पद्मश्री तो इज़ नो डाउट कि इससे बड़ा खुशी की कोई मोमेंट नहीं होती है।
मैंने सोचा नहीं था कि अभी तक मेरे को इतना जल्दी मिल जाएगा, इसलिए मेरे लिए तो सरप्राइज की बात है। ना तो मैं मानता था, सुबह में फ़ोन आया होम मिनिस्ट्री में कि आपको शाम को ये न्यूज़ मिल जाएगा, तो पहले तो मैं माना नहीं, सर कोई मस्करी कर रहा है। वेरिफिकेशन किया ना, फ़ोन तो होम मिनिस्ट्री में से है। और तो पूरा सुबह आठ बजे फ़ोन आया था, उसने बोला था शाम को सात बजे न्यूज़ में आए, तब तक किसी को बताना मत, आप इंटरेस्टेड तो है ना? मैंने इंटरेस्टेड तो क्यों नहीं होंगे कि आपको क्वालिफायर किया है और आपको शायद मिलेगा, तो शाम को न्यूज़ आ जाएगा, तब तक किसी को नहीं बताना। तो शाम को सात बजे मतलब ग्यारह घंटा ग्यारह साल जैसा लगा था कि क्या न्यूज़ आता है, इतना एक्साइटमेंट था। साथ में फादर, फादर मदर दोनों थे, वाइफ थी, बेटा भी था। जहाँ जिसके काम से मिल रहा वो काम पे हम थे, वहाँ पे थे, वहाँ ही न्यूज़ आया, शाम को फ़ोन आया, वेरी हैप्पी। इससे वो दिन की मोमेंट बहुत कम लोगों के भाग्य में होती है और इसका एक्सप्लेन भी कम लोग, मैं समझा नहीं पा रहा हूँ, लेकिन अद्भुत ये स्थिति है। शादियाँ सबके जीवन में आती है, खुशियाँ सबके जीवन में आती है, ऐसी खुशियाँ बहुत कम जीवन में कम लोगों को आती है। इसमें भी मांगी हुई खुशी तो मिल जाती है, एक्सपेक्टेशन वाली, बिना एक्सपेक्टेशन सरप्राइज इतनी बड़ी खुशी बहुत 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 कम लोगों में इसमें मैं हूँ। इसलिए इसकी हैप्पीनेस की तो कोई व्याख्या की नहीं जाती। इसके लिए तो जब भी पचहत्तर सरोवर बना था तब पद्मश्री मिला था, इसके बाद से पूरा जीवन पानी के लिए समर्पण कर दिया। इतनी खुशी तो, अ, की लेवल है इसकी बता नहीं सकता हूँ। और फ़ायदा भी इतना है, अभी आज कोई समझ नहीं रहा है, लेकिन आने वाली पीढ़ी उसको समझेगी कि क्यों पद्मश्री मिला और क्या काम किया और कितना बड़ा काम किया, इतना बड़ा काम हुआ है।
अंकल एक लास्ट क्वेश्चन, आपने, अ, नरेंद्र भाई को करीबी से देखा है, आप, आप शायद मिले भी होंगे कई बार, हम, हमको तो चांस नहीं मिलता मिलने का, आप तो कई बार मिले हैं। तो कुछ आप, आपने देखा होगा नरेंद्र भाई की जो जीवन शैली है, उनका जो काम करने का तरीका है, लोग बोलते हैं बहुत अलग है, तो ऐसी कौन सी चीज़ें जो आपने सीखी उनसे?
नरेंद्र भाई जिसको भी टाइम देता है ना, क्वालिटी टाइम देता है, जिसको भी सुनता है ना तो ध्यान से सुनता है, और उसका मकसद, उसका काम करने का तरीका, उसका लक्ष्य एकदम क्लियर है। उसके पास ऑरा ही अलग है। मैंने तो दो बार हग किया हुआ है, भेंट किया हुआ है। आज वो बोलेंगे तो ऑफकोर्स कोई नहीं मानेगा, लेकिन उसका ऑरा अलग है, वाइब्रेशन अलग है। जैसा जैसा काम हम करते जाते हैं मतलब तो हम बोलेंगे हमको डाउट होगा, लेकिन मैं मेरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, जितना अच्छा काम करते जाता है इतना अच्छा हमारा ओरा बनता जाता है, ये इतनी अच्छी हमारी स्मेल बन जाती, इतनी अच्छी हमारी आकर्षण बनता जाता है। ये, ये ये, ये संत से, ये कोई महासंत से, महाआत्मा से कम आत्मा नहीं बन, बन गया है। मतलब भगवान ने कभी जन्म नहीं लिया है, ये जन्म मिलने के बाद भगवान बना जाता है, महामानव बना जाता है, विशेष व्यक्ति बन सकते हैं। यही ओरा इसमें दिखती है, ये ओरा उसमें है। ये तो मैंने काफ़ी बार फील किया है। तो ये तो अलग व्यक्तित्व है। और आज हमारे देश का ये, अ, लीडर है या तो जीवन डोरी इसके हाथ में है, हम पूरा देशवासियों नसीबदार है, भाग्य की बात है। ये बहुत बड़ी स्टोरी हिस्ट्री बनने वाली है। वो काल में हम जिंदा है और विशेष हम लोग ये काल उसके साथ मिलते हैं और मिल सकते हैं, वो भी बहुत बड़ी बात है। और ये वो तो आने वाला इतिहास अपने बेटे को, अपनी आने वाली पीढ़ी को बताएगा ये क्या इतिहास बन रहा है। यही काल हमारे नसीब में आया है, भगवान का आभार है। हम लोग सब यही सोच के साथ भारत का विकास के लिए काम कर रहे हैं। आपको भी खूब खूब अभिनंदन। इतनी छोटी साल में आप जो ये लाइन पे चढ़े हैं, अच्छे अच्छे आदमी से मिलते रहो, अच्छी बातें करते रहो, नेगेटिव सोच रखने का नहीं और नेगेटिव, नेगेटिव बात का कभी, अ, प्रसार नहीं करने का। हमको तो सोच अच्छी ही रखने का और अच्छा ही विचार करने का, अपने आप आपका भी विकास हो जाएगा, ऐसी शुभकामना। Thank you very much.
Thank you so much uncle, thank you so much.